हेलो फ्रेंड वल्कम बैक तो दे इन्फर्मेशन ग्रूप आप सभी का इन्फर्मेशन ग्रूप में बहुत बहुत स्वागत थे अगर आप हमाई चैनल पे न्यू है तो चैनल को जोर सस्क्राइब करें इस इन्फर्मेटिव वीडियो के लिए आज मैं आपको इस वीडियों बताने वाला हूँ अगर आप मॉंबई यूनिवर्सिटी में ओपन जिसे हम डिस्टन भी कहते हैं उसमें एडमिशन लेना चाहते हैं बी ए बी ए सी या फिर बी कॉम में या फिर एम मास्टर में लेना चाहते हैं तो उसके लिए इस client आया होगा इस website पर click करेंगे जैसे इस website पर click करता हूँ anti-service show होता है आपको topics 005 हाना है नीचे आने के बाद 10 है यहां पर आ देसका है qa कि notification admission 2024-2025 यहां पे लिखा हुआ है तो आप इस पर जैसे किलिक करेंगे तो आप इसका notification डानूड कर लेना है मैं पहले से डानूड करके रखा हूँ तो आप मैं इसे open कर लूँगा open करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का open होगा जो new notification आया गया है मुंबई उनिवर्सिटी के जर्ये जो आप open admission लेना चाहते हैं 2024-2025 के शेशन में academic year दिख सकते हैं यहां पे 2024-2025 यहां पे लिखा हुआ है उसके बाद नीचे आएंगे तो यहां पे जो आपका admission जो start हुआ है यहां पे दिख रहा होगा कि इन सब के लिए अभी आपका जो online admission स्टार्ट हो चुका है वो भी 26 जून से लेकर 31 जूलाई तक लगबग आपको एक महने से जादा का वक्त दिया जा रहा है आप इन दोनों date के डर्मियान में जाके आप online ही आपको form फिल करना होगा और नीचे आएंगे तो देख सकते हैं नीचे भी कुछ notification आपको दिया हुआ है कि second year और third year का जो admission है मुंबई यूनिवर्सिटी डिस्टन में तो उसका अभी तक कोई भी date announce नहीं हुआ है देख सकते हैं यहां पर लिखा हुआ है date of admission of the following program will be announced soon तो यहां पर साफसाफ लिखा हुआ है कि जो आपका second year है और third year है B.A.C., B.C.O.M. और B.A. इन सब के लिए जो date announce नहीं हुआ admission के लिए इसे तरह नीचे आते हैं तो जो आपके master अगर करना चाहते हैं आप Mumbai University से वो भी distance mode पे open mode पे तो आपको यहां पर PG Part 1 और PG Part 2 दिख रहा होगा और इसके लिए अभी तक date announce नहीं हुआ है तो date announce सिफ किसके लिए हुआ है date announce आप देख सकते हैं जो first year BA, BC, BC में admission लिना चाहते हैं उनके लिए date announce हो चुका है और उनके लिए form filling start भी हो चुका है लेकिन नीचे आएंगे तो जो आप अगर second year में है यानि second year BC, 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 BA में है या फिर आप master में admission लिना चाहते हैं आपके लिए कुछ भी date announce नहीं हुआ है अभी अगर जैसी announcement होता है तो मैं आपको update कर दूँगा आप इस channel को subscribe करके रख सकते हैं क्योंकि मैं आपके लिए एक proper video बना कर लाऊंगा अगर date announce होता है और form filling का भी अगर आप डिमांड करते हैं यहां पर सफफ लिखा हुआ है उसके बाद नीचे आएंगे तो नीचे आने के बाद आपको पुरी अथि से detail में दिया हुआ है अब अपने हिसाब से भी खुद read कर सकते हैं यसे नीचे आ हैंगे तो नीचे आने के बाद लिख सकते हैं कि एगर आप admission लेते हैं अगर आप फॉर्म भरते हैं तो आपको ABCID कहा जाता है कि आपके पास ABCID है तभी आगे आप फॉर्म फिल कर सकते हैं साफ साफ लिखा हुआ है कि ABCID जिसे हम Academic Bank Credit करते हैं और अधार कार्ड as per the new education policy 2020 आपको ABCID कैसे बनाना है आपको अगर आपको इसको पर वीडियो चाहिए तो कमेंट कर सकते हैं उसके पर भी प्रॉपर वीडियो बना के लाओंगा और यहां पर लिक में दिया हुआ है जैसे आप इस लिंक पर क्लिक करेंगे तो आपको PDF ओपन होगा उसमें सब डिटेल यहा है तो आप इनसे डारेक राप्ता कर सकते हैं उसके बाद अगर आपको online form फिल करना है तो साफसाफ लिखा हुआ है कि यहां पर दिख सकते कि अच्ट कि एकिंड एडमिशन फूर फर्स येर अंडर गेज़वेशन प्रोग्राम डी डी जगाने सीडी ओए हैव रजिष्टर के फ्रेशली फर्म द लिंग यहां साफसाफ दिया हुआ इस पर में जो क्लिक करना है यहां पर लिंक दिया हुआ यानि अगर आप अंडर ग निची आएंगे निची आने के बाद आपको यहां पर देख सकते हैं अच्छी से उसके बाद यहां पर आपको Online admission फूर जो फर्स्ट एर दोजार चोबी सब्स पर परचिस इस पर क्लिक करना है जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं तो आपको कुछ इस तरह का परोगिन करने के बाद आपको एक एक करके आपको फॉर्म भरना एक कोई भी वी क्वेरी हैं तो क्मेंट वक्स में आप कमेंट कर सकते हैं और आने वाले हर एक अपडेट के लिए हमाई चॉप्राइब करें कि हम इस चैनल पर जो मुंबई यूनिवर्सशं या और ओपन अड आफ्रमेटी वीडियो के लिए चेहरें को सिस्क्राइब करें